बारत में जहां पर इंटर कास्ट मैरिज को लेके वहां बहुत बढ़ा अमा उस बात को लेके बहुत बढ़ा अमा हो जाता है फिर वहां तो लड़का और लड़की होते हैं लड़का लड़का नहीं होते हैं लड़की लड़की नहीं होती उस बात को अगर आप छोड़ें त वहाँ जो LGBT community उसको अपनाया जाए या फिर जो gay है, lesbian है उनके रिष्टे को अपनाया जाए तो एक बहुत बड़ी बात हो जाती है इसमें बहुत कम उमीद भी हो जाती है कैर जब Supreme Court का जब फैसला आया था तो LGBT community को एक नई उमीद नजर आई थी लेकिन मेरे हिसाब से अभी थोड़ा बहुत टाइम लगेगा लोगों को अपनाने में इन सब चीजों को कैर मैं बात कर रहा हूँ सुमंगलम जादा सावधान की जिसे direct किया ही थे इसके वल्या ने, जिसके अंदर कास्ट है आईश्मान कुराना, जितेंदर कुमार, नीना, कुपता, गिर्राज, राओ और भी अन्यकला का कहने की बात करूँ तो दो लड़के हैं कार्तिक और अमन कार्तिक जिसे प्ले किया है आईश्मान कुराना ने और अमन जिसे प्ले किया है जितेंदर कुमार ने दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं अमन के घरवालों को ये बात पता नहीं होता है कि वो गे है और ये बात पता होती है कार्ति के घरवालों को कैर जब अमन के घरवालों को जो भी बात पता चलती है कि वो गे है तो कैसे वो अपने घरवालों को मनाता है किन-किन परिशान को उसे निपटना होता है कौन सी परिशानिया उसके सामने आती है तो यह सब चीजें इस मुवी में दिखाए गई है कैर लास्ट में जाके सारे के सारे फैमिली वाले इस बात से मान भी जाते हैं कि ठीक है गे हैं दोनों को एक साथ रहने दिया जाए कोई इसमें बुरा ही न मुवी को आप जब देखने बैठोगे और दो घंटे कब आपके निकल गई ये पता नहीं चलाए और सबसे जबरदस चीज है कि आपके चेहरे पर से एक सेकंड के लिए भी वो स्माइल मिस नहीं होने वाली है क्योंकि मुवी की अगर एक्टिंग की बात करूंज तो आयश्मान कुराना ने तो इस बार केली कर दिया मतलब बहुत एच्छे से उनका जो करेक्टर डेवलोपमेंट है वो बहुत उम्दा लेवल मु दिखाये गए हैं दोनों ने अपने लेवल पर इतनी जवर्दस एक्टिंग किया है कमाल है और बाकी जो जितने भी कलाकार है हर एक ने अपना किरेधार बखू भी से निखाया है मतलब आप जब मूवी देखके थेटर से बाहर निकलोगे तो एवन ऐसा कोई करेक्टर एक लेवल का यहां पर वेटेश दिया गया है जो एक काफी अच्छी चीज है मुवी में कॉमेडी टाइमिंग बहुत अच्छी है मुवी के जो डायलोग जो है वो इसका मैं क्या कहूं मैं तो इतना जवर्दस डायलोग इन्होंने बोले निना गुपता की जी की तवारे एक डायलोग बोला गया था वह बहुत मुझे उससे पर बहुत असी आई दी 69 साल का एक डाइनोसोर का अंडा ऐसा कुछ करके था बहुत उम्दा लेवल का मुझे बहुत लगा चलो आपको सीरियस बातें कर लेते हैं कुछ चीजह यहां पर पॉइंट आउट करनी मुझे कि मेरे ओपीनियन से जो छोटा बच्चा ङस जिनք मानसिकता भी बड़ी कच्ची है तो मुझे लगते हैं कि उन बच्चों को अभी ऐसा कुछ चीज़ों को पढ़ाया ना जाए ऐसी चीज़ें दिखाई ना जाए बताया ना जाएंनके सामने ऐसी कुछ चीज़ें करे ज जब बड़ा होगा तब वो खुद अपनी sexuality, खुद decide करेगा कि हाँ, कि उसकी sexuality है क्या, लेकिन तब तक कि ये नहीं कि उसको एक, उसके curriculum में या उसके schooling system में कोई ऐसी book वहाँ पर डाली जाए, या फिर कुछ अलग से उसे कुछ videos, या फिर कुछ लोग आके उसे बताएं, नहीं नहीं, ऐसा मुझे नहीं लगता कि उसको ऐसा कुछ बताना चाहिए, वो अपनी sexuality, जब बड़ा होगा, वो खुद decide करेगा, किसी दूसरे को उसे बताने की जरूरत नहीं है, कि ये LGBT community क्या होती है, या फिर इसके अंदर gay क्या होते हैं, lesbian क्या होते हैं, या फिर कुछ इन सिब चीजों से मुझे लगता है, कि बच्चे को दूर रखना चाहिए, जब वो बड़ा होगा, वो decide कर लेगा, कि उसे क्या बनना है, क्या नहीं बनना है, अगर फिलाल उसे अभी से ही अगर ये सब चीजें बता दी जाते हैं, तो वो अपनी मानसिक्ता को लेकर इतना confused रहता है, कि वो खोजने मी लग जाता है, कि वो है क्या, अगर ऐसा चलेगा, तो बच्चा आने वाले टाइम में कैसे वो महान लोगों की श्रेणी में शामिल हो पाएगा, जिन्होंने इतियास में बहुत बड़े काम किये है, वो सिर्फ उर सिर्फ उसी चीज में ही घूमता रहेगा, कि उसकी sexuality क्या है, वो क्या बनना चाहता है, तो यह सब चीज़े मेरे उपीनियन से, एक बच्चे को तो बिल्कुल भी नहीं बतानी चाहिए, बड़ा होगा, अपने आप डिसाइड करेगा, अगर जो वो बनना चाहिए, वो बनने, और लोगों को उसे accept करना चाहिए, लेकिन छोटे बच्चे को यह सब चीज़े मेरे उपीनियन से उन्हें दूर रखना चाहिए, उन्हें सिरफ और सिरफ फोकस उनके character development में ही करने दो, कि उनकी physical strength को लेके, उनकी मानसिक्ता को लेके, इन सब चीज़े को उनके उपर काम करने दीजिया, कुछ और चीज़ें उन्हें नहीं बताने की जुड़ते हैं, क्योंकि बच्चे को भी आप किसी तरीके से भी ढाल सकते हैं, इतना मेरा मानना है, मेरी तरफ से इस movie को मैं देना चाहूँगा 7 out of 10 star, आप लोगों ने अगर इस movie देखी है, तो नीचे कॉमेंट खरके बताईए कि आपको कैसी लगी अगर नहीं देखी है, तो जाकर देखें, movie अच्छी है, comedy बहुत अच्छी है इस movie के अंदर, thanks for watching this video, मिलते हैं next video में, जाहिन!